हाई गास मेरा नाब है तिशार गास ज्यादा दर लोग एडसेंस अप्रूबल के लिए जब अपलाय करते हैं तो गास उन्हें यह कॉमन सा इश्यू फेस करना पड़ता है गास इश्यू का नाम है वैल्यूइबल इन्वेंट्री नो कंटेट यह बहुत ही कॉमन सी प्रोब्ल गास वैल्यूइबल इन्वेंट्री नो कंटेंट की प्रोड्रों घट गई तो गास यह सब चीजे तो ने आपको अपनी लैट्टॉप की स्क्रीन पर चल करी बता पहूंगा मगर हमेशा के तरह पहले में आप से बात किना चाहूंगा कि अगर गास आप मेरी चैनल पर नही अच्छी वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको आसानी से बिलते रहें तो गाइस आप चलते हैं अपनी लैपटप की स्क्रीम पर जाने आपको दिखाऊंगा कि वो इश्यू क्या था और गाइस उसे मैंने कैसे सौल करा अब गाइस वो इश्यू क्या था जिस वजह से मुझ Robo TXT में सब्मिट करना ही एम घाइस उसी एकसे मल साइट मैप को अपनी anyways साइट मैप Robo TXT में सब्मिट कैसे करेंगे गाइस उन में आपको बताता हूँ तो तो guys वो आपकी robot txt file automatically generate कर देता है तो guys यह कहिना का भी फाइदा है Yoast SEO plugin को use करने का तो guys अब मैं मान के चल रहा हूँ कि आप अपनी website में Yoast SEO plugin use करते हैं तो guys अगर आप Yoast SEO plugin use करते होंगे तो guys यहाँ पे आपकी नीचे SEO लिखा होगा तो guys यहाँ पे जैसे आप SEO पे आएंगे तो guys यहाँ पे fourth number पे tools लिखा होगा है तो guys हम उस पे click करेंगे उसके बाद guys यहाँ लिखा है tools used SEO और guys उसके नीचे लिखा है import and export and then that लिखा है file editor तो guys हम file editor पे click करेंगे अब guys यह हमारी robot txt file है तो guys यहाँ पे हमारा site map submit होना जरूरी है तभी guys हमें valuable inventory no content की problem से छुटकारा मिलेगा तो guys यहाँ पे आपको user agent के नीचे अपना site map submit कर देना है तो guys यहाँ पे मैं लिखूंगा site map and then guys मैं column लगाऊंगा उसके बाद गैस paste दूँगा अब guys यह मेरी website का XML site map है तो guys यह क्या है और इसे हम कैसे generate करेंगे guys इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है तो guys उस वीडियो को पहले जाकर के देखे and then guys बाद में इस वीडियो को देखें तो guys आपको यी वीडियो समझ में आ जाएगी guys उस वीडियो का link में description में देदूगा आप जाकर के देख सकते हैं तो guys यहां से हमें XML site map को copy करना है and then guys column के आगे हमें इसे paste कर देना है आप guys paste करने के बाद हम save changes to robots.txt पे click करेंगे आप guys हमारी robot.txt फाइल में हमने अपना XML site map submit कर दिया है यह करने के बाद guys आप Google AdSense के approval के लिए अपलाय करें तो guys आपको valuable inventory no content की problem कभी नहीं आएगी तो guys इस बाद का आपको ध्यान डखना है कि आपको XML site map Google search console में भी submit करना है and XML site map आपको robot.txt में भी submit करना है दोनों जगे submit करें and then guys आप apply करें Google AdSense के approval के लिए Thank you guys for watching Guys अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो guys प्लीस इस अपने friends के साथ share करें and guys अगर आपने मेरे channel को भी तक subscribe नहीं किया हो तो guys नीचे दिएए subscribe button पे click करके मेरे channel को subscribe करे and guys bell icon को भी press कर दे ताकि guys आने वाले सारी अच्छे अच्छी वीडियो से notifications आपको आसानी से मिलते रहे and guys अगर आपके mind में अभी भी कोई query है ads and supporters related तो guys आप comment section पे लिख करके उससे पूछ सकते है